जय हिंद दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे थे Ratio And Proportion. पीछे बातें नहीं, क्लास शुरू हो गई, समझे? ठीक है, तो Ratio And Proportion में हम लोग अस्सी क्वेश्चन कर चुके हैं। आगे क्वेश्चन हम लोग बढ़ते हैं कि क्वेश्चन को कैसे कैसे सॉल्व करना है, और हम हर अप्रोच को सीख रहे हैं, क्वेश्चन को कैसे तोड़ सकते हैं, कैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्या सही तरीका होगा, कैसे समय बचेगा, कहाँ पर स्टेप स्किपिंग करनी चाहिए, कहाँ पर कैलकुलेशन माइंड में करनी चाहिए। तो इन सारी बातों को हम सीखते हुए चल रहे हैं। ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है ए बी का Ratio टू Ratio थ्री है, ए और बी का जो है वो टू Ratio थ्री है, बी और सी का जो मान है वो चार Ratio पाँच है, साथ में सी और डी का जो मान दे रखा है वो पाँच और नौ दे रखा है। हमसे पूछा है ए और डी, हमसे क्या पूछा है? तो हमने तो सॉल्व करना सीखा है इससे पहली वाली क्लास में बहुत अच्छे से कि ए बी सी डी सबका Ratio निकाल सकते हैं, लेकिन इस क्लास में, इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है ए और डी का। ए और तो ए ये होता है और डी ये होता है, एक तो होता है। तो अगर ए का मान लिखेंगे तो दो चौक आठ पंजे चालीस, पाँच तिया पंद्रह नेमा एक सौ पैंतीस, पाँच से काटेंगे पाँच अट्ठे चालीस और पाँच से काटेंगे तो सत्ताईस, यानी आठ और सत्ताईस इस सवाल का आंसर आ जाएगा। लेकिन मैं ये कभी नहीं चाहूँगा कि आप इस सवाल को ऐसे करते। आपसे पता था कि आपसे अगर ए और डी का मान पूछा है, क्योंकि आपकी एक निगाह नीचे होनी चाहिए ऑप्शन की तरफ, एक खतरनाक निगाह आपकी होनी चाहिए ऑप्शन की तरह, बगुले वाली। बगुला बैठा रहता है, बैठा रहता है, मछली आएगी तो एक ही बार में मछली को पकड़ लेता है। ठीक है, तो मैं अगर ए और डी चाहिए था तो मुझे पता है ए का मान जो होता है आगे आगे वालों की गणना होती है, होती है नहीं होती, और डी का मान होता है पीछे पीछे वालों की गणना होती है। तो अगर मुझे ए का मान चाहिए था तो मैं लिखता दो गुणे चार गुणे पाँच, ए ए का मान हो गया। अगर मुझे डी का मान लिखना होता तो मैं लिखता तीन गुणे पाँच और गुणे नौ, ये लिखता मैं, इनको सॉल्व कर लेता। और पता है काटने की आवश्यकता नहीं थी, ले इतनी बड़ी कैलकुलेशन बच जाती नहीं बच जाते, क्या आंसर मिलता चार दूनी आठ और नौ तिया, ये सवाल का आंसर आ जाता, ये सवाल का आंसर है, सही है। अगला सवाल क्या कह रहा है उसको भी देखो। अगला सवाल कह रहा है ए बी का Ratio है दो और तीन और बी सी का Ratio है चार और पाँच, तो हमसे पूछा ए स्क्वायर बी स्क्वायर और बी सी का मान क्या होगा। कोई बात नहीं, ए और जो बी का मान है वो दो अनुपात तीन है, बी और सी का मान है चार अनुपात पाँच है। अगर हम ए बी सी का Ratio निकाल सकते हैं, ए बी सी का मान निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं, निकालो ए बी सी, चार दूनी तीन चौक पाँच तिया, यानी ए बी सी का मान निकाल लिया। लेकिन हमसे पूछा है, क्या पूछा है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और B C, A square B square और बी सी। कोई दिक्कत, कोई आपत्ति?
तो ए का मान कितना है? आठ, तो स्क्वायर कितना हो जाएगा? चौंसठ। बी का मान कितना है? बारह, बी का मान कितना है? तो स्क्वायर कितना हो जाएगा? एक सौ। बी का मान है बारह और सी का मान है पंद्रह, और बारह पंद्रह ही मल्टीप्लाई एक सौ अस्सी, ये आया। आप इसको काटा पीटी कर लो, काटा पीटी होगी, हो जाएगी, हो जाएगी, कोई दिक्कत थोड़ी। किससे काटोगे? चार से काटोगे? काटें चार से, चार से काटेंगे तो सोलह, चार तिया बारह, चार छंग चौबीस, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, सोलह छत्तीस पैंतालीस, सोलह छत्तीस पैंतालीस, सही है। अब इस सवाल को, ये तो कंप्लीट सॉल्यूशन है, यहाँ पर आप इतना सॉल्व कर लेते बी स्क्वायर और बी सी। देखो लास्ट के टू डिजिट अलग हैं, लास्ट के टू अलग हैं, नौ कहीं सोलह कहीं छत्तीस पैंतालीस है, लास्ट के टू डिजिट सबके अलग हैं, देखो नहीं है, ये है नौ पैंतालीस, ये है छत्तीस बीस, ये है छत्तीस पैंतालीस, सब अलग हैं, तो लास्ट के टू को पकड़ लेते, काम हो जाता आपका। बढ़े आगे, नेक्स्ट सवाल कह रहा है किसी संख्या का पॉइंट सिक्स दूसरी संख्या के पॉइंट जीरो एट के बराबर है, तो दोनों संख्या के अनुपात बताइए। देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, कह रहा है कि जो ए का है ना, ए पहली संख्या का point zero six, point six, point six दूसरी संख्या यानी कि बी का पॉइंट जीरो आठ के बराबर है, वो कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे नंबर गुणा कर लो बराबर हो जाए। अगर यहाँ पे ए का मान तुमने तीन रखा, ए का मान कितना रखा, तो यहाँ बी का मान कितना रखना पड़ेगा? चार। अगर ए का मान तीन रखा तो बी का मान चार रखना पड़ेगा, यानी कि चार गुणे पॉइंट जीरो आठ, क्या ये नंबर बराबर होंगे? ये आएगा वन पॉइंट एट और ये आएगा आठ चौक बत्तीस पॉइंट थ्री टू, नहीं है ना बराबर? उसको उठा के देखो, अगर ए की जगह चार रखा तो टू पॉइंट फोर और बी की जगह तीन रखा तो आठ तीन चौबीस। अरे ए की जगह चार रखोगे तो बी की जगह कितना रखना पड़ेगा? तीन। अगर ए की जगह चार रखो तो छः चौक चौबीस और पॉइंट एक के बाद तो एक ही के बाद लगेगा, और बी की जगह अगर तीन रखा तो आठ तीन चौबीस, लेकिन पॉइंट दो के बाद है। क्या ये बराबर है? नहीं बराबर है। ये वाला ऑप्शन उठाओ तो टू इंटू पॉइंट सिक्स यानी कि वन पॉइंट टू, और अगर बी की जगह कितना रखना पड़ेगा? पंद्रह, तो पंद्रह गुणे पॉइंट जीरो एट, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी कि एक सौ बीस आ रहा है, एक सौ पॉइंट दो के बाद लगेगा, तो one point two, one point two बराबर है। एक तरीका तो ये है, एक तरीका तो, लेकिन मैं एक बात बताऊं, ए वाली पॉइंट सिक्स है, ए वाली पॉइंट जीरो एट है, तो ए वाली संख्या बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि इसमें छोटे नंबर से गुणा हो रही है, इसमें बड़े नंबर से गुणा हो रही है, तो ये वाली संख्या बड़ी होनी चाहिए, इधर वाली संख्या बड़ी होनी चाहिए, होनी चाहिए। तो फिलहाल बड़ी तो है, लेकिन थोड़ी बड़ी हुई, बहुत बड़ी हो, क्योंकि कम से कम दस गुना से ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए। अगर दस से भी गुणा हो जाए तो बेचारा ये पॉइंट आठ आएगा, दस गुने के समथिंग होनी चाहिए। कितने? दस गुने के समथिंग। नहीं आ रहा है समझ में, कोई बात नहीं। एक तरीका तो ये है, दूसरा तरीका इस सवाल को करने का क्या रहा, आप क्या लिखते हैं कि ए बट्टा नीचे आ जाएगा पॉइंट जीरो एट और पॉइंट सिक्स, ऊपर नीचे पॉइंट के बाद डिजिट बराबर होते तो पॉइंट खत्म हो जाता है, तो मैं पॉइंट के बाद जीरो बढ़ा लूँ, यहाँ पे कोई फर्क है? तो पॉइंट के बाद दो डिजिट ऊपर, पॉइंट के बाद दो डिजिट नीचे, तो ये ये कट गए, तो क्या मिला आठ बटे साठ। इसको मैं चार से काटूंगा तो चार दूनी आठ और पंद्रह, ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो दोनों तरीके समझ में आए, ऑप्शन से भी और वैसे भी, सही है। चलो अगला सवाल कह रहा है दो संख्याओं का योग चालीस है और उनका अंतर चार है। अरे योग चालीस है, अंतर चार है, काटो। अरे योग तो चालीस है, क्या अंतर चार है? क्या योग चालीस है? क्या चालीस बन सकता है? बन भी नहीं सकता, क्योंकि या तो दो से गुणा इधर होगी, दो से इधर होगी, ये बाईस और नौ इकतीस यूनिट है, यहाँ नहीं बन सकता। क्या यहाँ पर योग चालीस है? नहीं है। क्या यहाँ पर योग चालीस है? लेकिन इसको बाईस और अठारह कर सकते हो, कर सकते हो। क्या योग चालीस है? क्या अंतर चार है? ऑप्शन है, नहीं आया। फिर समझो मेरी बात को, फिर समझो ध्यान से। कह रहा है कि दो संख्याओं का योग है वो चालीस होना चाहिए और उनका अंतर वो चार होना चाहिए। क्या इनका योग चालीस है? है, योग चालीस है, लेकिन इनका अंतर कितना है? दो, लेकिन अंतर हमें चाहिए चार, तो ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता, पहला वाला ऑप्शन नहीं हो सकता। अगर मैं दूसरे ऑप्शन की बात करूं तो इनका योग कितना है? इकतीस, इकतीस है, ये चालीस का भी बन सकता है। क्यों? क्योंकि इसके नंबर में जिस नंबर से गुणा होगी, अगर ये चवालीस हो जाएगा, फिर अगर डबल करोगे तो ये चवालीस हो जाएगा और ये अठारह हो जाएगा, तो योग ही नहीं पहुंच रहा। ठीक है, तो और क्या कर सकते हैं हम? अगर डेढ़ गुना भी नहीं कर सकते, बहुत बड़े डेसिमल नंबर आ जाएंगे। तो आप खुद सोचो, अगर इसको डबल कर दो तो ये बाईस हो जाएगा और ये अठारह हो जाएगा, तो इनका योग कितना है? और बाईस में से अगर अठारह घटा दो तो अंतर कितना है? इन बातों को नहीं सोचोगे तो मरोगे, क्योंकि इस सवाल को वैसे करोगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। करना क्या पड़ेगा मैं आपको समझा रहा हूँ कि दो संख्याओं का योग मतलब ए प्लस बी बराबर चालीस और दो संख्याओं ए माइनस बी बराबर चार। फिर आपको सॉल्व करना पड़ेगा, बी से बी कट जाएगा, ए और ए टू ए बराबर चवालीस, ए का मान बाईस, पेज कोई खाली करेगा बाईस। ठीक है, अब सुनो, अब ए का मान एक क्वेश्चन एक में रख दो, तो ए का मान है बाईस प्लस बी बराबर चालीस, तो बी का मान अठारह, बी का मान, लेकिन इनको तसल्ली ही थोड़ी हुई है। फिर क्या कह रहे हैं, ए Ratio बी बताबो, तो ए है बाईस और बी है अठारह, जाको मान ग्यारह और जाको मान नौ। बताओ, कंडे काले होने वाली बात है नहीं है? कंडे काले होने का मतलब मर जाना, मरने वाले कंडे काले होते हैं नहीं होते हैं? हाँ, क्लियर हुआ? तो आप इसको ऐसे करोगे कि ऑप्शन से करोगे? लाल होते हैं, थोड़ी देर के बाद देखो काले होते हैं, चेक कराना तुमको। क्लियर हुआ नहीं हुआ? कर तो सकते हैं ना ऐसे, कर तो सकते हैं, लेकिन करेंगे क्या? कर सकते हैं, करेंगे नहीं।
अगला सवाल क्या कह रहा है इसको देखो। देखो ए बी का Ratio है, बी सी का Ratio है और सी डी का Ratio है, तो डी सी बी ए पूछा है। मेरी बात को ध्यान से सुनना, होशियार रहना। ए बी पूछा है ना, तो ए बी का क्या है, एक और दो, तो एक और दो है, एक और दो, एक और दो है, एक और दो है, एक और दो है, है नहीं है भैया? मेरी बात को समझो। ये लिखा है ए और बी का Ratio, और ये लिखा है बी और, ये लिखा है सी और, लेकिन आपसे उल्टा पूछा है। सुनो, उल्टा करो, सी और डी का Ratio क्या है, पांच और छह, तो डी और सी का Ratio क्या होना चाहिए, छह और, चलो डी और सी का, ये तो पहले डी सी तो होगा, क्या ये छह पांच है, होल्ड करो, क्या ये छह पांच है, काटो, क्या ये छह पांच है, काटो, क्या ये छह पांच है, होल्ड करो, है, थोड़ा सा और ऊपर करो ऑप्शन, कैमरा में दिख रहा है, मैं समझा रहा हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनो भाई। सी और डी का Ratio क्या दे रखा था, सी और डी का Ratio दिया पांच और छह, तो डी और सी का क्या हो जाएगा, इनके साथ कुछ भी कर लो, इनका Ratio हमेशा छः और पाँच ही रहेगा। सी और डी का Ratio पाँच और छः है, तो डी और सी का Ratio छः और पाँच होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? तो आप चेक करो, और इस नंबर का के डी सी बी और ए, मतलब ये होना चाहिए डी का मान और ये चाहिए सी का मान। क्या छः पाँच है? अरे डी सी का Ratio क्या होना चाहिए, छः और पाँच, तो डी सी का Ratio छः पाँच है, तो इसे क्या कर लो, होल्ड। क्या ये छः पाँच है तो इसको काट दो, क्या ये छः पाँच है तो इसको काट दो। आठ छंग अड़तालीस और आठ पंजे चालीस, ये भी छः पाँच है, ये भी छः पाँच है, लेकिन हमारे पास अभी ऑप्शन कम थोड़ी है, बहुत हैं। बी सी को चेक कर लो, देखो बी और सी का जो Ratio है वो तीन और चार, लेकिन सी और बी का Ratio देखोगे तो चार और तीन होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? ठीक है। और देखो सी और बी यही तो है, सी दूसरा वाला है और बी तीसरा वाला है, तो चार और तीन है, तो जे वाला कट गया, जे वाला पहले कट चुका था, जे ऑलरेडी कट, तो तीन ऑप्शन कट गए, तो इस ऑप्शन का करेक्ट होना इसकी मजबूरी है। समझ में आया या नहीं आया? आ गया? फिलहाल आपको क्या सॉल्व करना आता था? हाँ, A B B C C D, A का मान जे, बी का, डी का मान जे, बी का मान ऐसे ऐसे ऐसे, और सी का मान ऐसे फिर ऐसे। सही है, समझ रहे हो ये सवाल है? हाँ। अगला सवाल क्या कह रहा है, देखो एक्स वाई का Ratio क्या है, वाई और जेड का Ratio क्या है, एक्स और वाई का जो Ratio है तीन और चार, वाई और जेड का Ratio है, कोई दिक्कत ना है। क्या आप एक्स वाई और जेड लिख सकते हैं? तीन तिया तीन चौक चार चौक सोलह, सीखा है हमने। एक्स का मान ये, वाई का मान ये और जेड का मान ये, सही है। लेकिन हमसे पूछा है x plus Y plus Z upon three Z, एक पूछा है ना। एक्स की जगह कितना रखोगे नौ, वाई की जगह बारह, जेड की जगह सोलह, इन सबको जोड़ लो तो सोलह और बारह अट्ठाईस और नौ सैंतीस, सैंतीस बटा तीन बारह तिया छत्तीस, तो सैंतीस बटा छत्तीस इस सवाल का सही उत्तर होगा। सी का मान सोलह है, जेड का मान सोलह है, तो सोलह तिया अड़तालीस होता है, सोलह तिया अड़तालीस होता है, सही है। नेक्स्ट, तीन संख्याएं एक अनुपात दो अनुपात तीन में हैं तो उनका एच सी एफ बारह है। आपको अगर याद हो तो एल सी एम एक ऐसा नंबर होता है जो परिवार के यानी कि जो नंबर सब मेंबर से पिटता है, और एल सी एम यानी कि दादा एक ऐसा नंबर होता है जो सबको पीटता है। यही था एल सी एम और एच सी एफ का हमारा कॉन्सेप्ट ये था। L C M least common factor, जिसकी तुलना की हमने परिवार में एक छोटे भतीजे से। भतीजा परिवार का एक ऐसा सदस्य होता है जो परिवार का हर सदस्य से पीटता है। एच सी एफ की तुलना की ऐसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और परिवार में सबसे हाईएस्ट कौन होता है? दादा। दादा परिवार का एक ऐसा मेंबर होता है जो सबको पीटता है। भतीजा पीटता है, दादा पीटता है, यही तो था। यानी कि दादा पीटने का मतलब है कि दादा हर नंबर को काटेगा, दादा हर नंबर को काटेगा। ऐसी बारह है तो बारह से हर नंबर कटना चाहिए, बारह चार कटेगा बक, बारह चार कटेगा बक, बारह पांच कटेगा बक। इस ऑप्शन का करेक्ट होना इसकी नहीं है समझ। एल सी एम सीधा फंडा भाई। एल सी एम को अंग्रेजी में कहते हैं लीस्ट कॉमन फैक्टर, हिंदी में कहते हैं लघुत्तम समावर्तक। लघुत्तम सबसे, और हमारे परिवार में सबसे छोटा होता है भतीजा। तो भतीजा परिवार में एक ऐसा सदस्य होता है जो सबसे पिटता है, यानी कि एलसीएम जितने भी नंबर का लिया जाएगा सबसे कटेगा, सबसे कटेगा। एचसीएफ की तुलना एचसीएफ को अंग्रेजी में कहते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और हिंदी में कहते हैं महत्तम समावर्तक कहते हैं, यानी कि उसकी तुलना हमने कर दी दादा से। दादा परिवार का एक ऐसा सदस्य होता है जो सबको पीटता है, यानी कि दादा हर नंबर को काटना चाहिए। एचसीएफ से हर नंबर कटना, एचसीएफ से हर नंबर कटना चाहिए। क्या एचसीएफ, एचसीएफ कितना है? बारह। क्या बारह चार कटेगा? बक। बारह से कटेगा? बक। बारह से पाँच कटेगा? बक। इस ऑप्शन का करेक्ट होना इसकी मजबूरी है, अदरवाइज आपकी जिंदगी ख्वार हो सकती है। आगे बढ़े, अगला सवाल क्या कह रहा है?
कह रहा है निम्नलिखित में से क्या सही अनुपात को दर्शाता है? तो बारह नौ का Ratio सोलह बारह के बराबर नहीं हो सकता, क्या हो सकता है? देखो चार तीन चौक तीन तिया, चार चौक चार तिया, तो सही तो है, है अनुपात पूछा है ना, तो अनुपात अब एक सही मिल गया तो इनको चेक करने की कोई जरूरत है क्या? आप पीएचडी करना चाहते हो, नाम के आगे डॉक्टर नहीं, फेलियर का टप्पा लगेगा नहीं लगेगा? भाई पीएचडी कर रहे होते अगर आप ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन पांच वाले पांच बार एमए कर लिया तो तो ठीक है भाई, पांच साल से तैयारी कर रहा हूं तो बेइज्जती होती है। जितने ज़्यादा साल बताओगे उतनी ज़्यादा बेइज्जती होगी, होती ही नहीं होती है। बोले आठ साल हो गए एसएससी तैयारी, वो कहाँ वो कहानी से नहीं थे, हम हाई स्कूल में थे उसका ये था, हम इंटर में आए उसका ये हुआ, हम एसएससी है ना, हम ऐसे वो हम एसएससी की तैयारी कर रहे थे उसका हाई स्कूल था, हम एसएससी की तैयारी कर रहे थे उसका इंटर हुआ, हम एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उसका ग्रेजुएशन हुआ, हम एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उसका ब्याह हुआ। समझ आया? <laughs> ये वाला हाल मत करो, तुम एसएससी की तैयारी करते रहो उसका सब कुछ हो जाएगा। हाँ मजाक करते हो चलो। तो पीएचडी करने की आवश्यकता नहीं है। लो भाई क्या एरिया है? ए और डी, पहले पहले अंतिम अंतिम, पहले पहले। देखो ए और जो बी का Ratio है दो अनुपात तीन, बी और सी का Ratio है, देखो ए अनुपात बी दो अनुपात तीन, बी और सी तथा सी और डी का छः और सात ही है, यानी कि इसका भी छः सात है और सी डी का भी छः सात है। हमसे पूछा है ए और डी, हमसे पूछा है ए और डी, हमको पता ए होता है पहला पहला दो गुणा छः गुणा छः, और जो डी होता है अंतिम अंतिम तीन गुणे सात गुणे सात, कुछ नहीं तीन दूना छः, छः दूनी बारह दूनी चौबीस, सात सत्ते उनचास। ये सवाल का आंसर है, ये सवाल का आंसर है। क्लियर हुआ? क्लियर हो पा रहा है आप लोगों को? सही है, ठीक है। क्या हुआ? हैं हैं क्या कर रहे हैं? ए और बी का Ratio दो तीन, बी और सी और सी और डी का छः और सात, छः और सात। हमसे पूछा ए और डी का, तो दो गुणे छः गुणे छः, तीन गुणे सात गुणे सात, तीन दूना छः, छः दूने बारह दूने चौबीस, उनचास, सही है हमारा। तो ऑप्शन गलत हम क्या करें, हमारा तो सही है, हैं हमारा क्वेश्चन में कोई कमी हो तो बोलो। पेपर में गलत आ गया तो गलत आ गया। मेरा 28 नवंबर की जो मेरा एग्जाम हुआ था, 28 नवंबर की सेकंड शिफ्ट थी मेरी, उसमें पांच क्वेश्चन गलत थे। बताओ क्या करोगे?
28 नवंबर की सेकंड शिफ्ट थी जिसमें पाँच क्वेश्चन गलत थे। पाँच क्वेश्चन गलत थे तब भी मेरे 132 थे। पाँच एक सौ साठ का पेपर था। कितने का पेपर था? 160 था, जिसमें से मेरे 132 तब सही थे जब मेरी शिफ्ट में पाँच क्वेश्चन गलत थे। काश वो पाँच क्वेश्चन सही होते उसमें, क्योंकि पता है तीन क्वेश्चन में गलत गलत थे, तो मैं ठहरा गणित का मास्टर, तो ऐसा तो हुआ नहीं होगा मैंने उनमें दिमाग नहीं लगाया होगा, मैंने उनमें भरपूर टाइम खर्च किया होगा, क्योंकि मुझे पता है गणित का क्वेश्चन मुझसे गलत नहीं होगा। तो तीन क्वेश्चन मैंने बहुत भरपूर समय गलत खर्च किया होगा, नहीं किया होगा। अगर वो सही होते तो मेरे एक ही बार में आंसर सही आ जाता, क्योंकि मेरा आंसर गलत आया होगा फिर मैंने ट्राई किया होगा, क्योंकि मैं गणित को सवाल को छोड़ नहीं सकता, मेरे गणित में स्कोर है पूरे पूरे हैं, ठीक है। जीएस में और उसमें हिंदी, जीएस में और तुम्हारे हिंदी में थोड़े कम हैं, तब 132 है। मेरी बात को सुनो, अगर मेरे ये पाँच क्वेश्चन और सही होते तो मेरा नंबर अच्छा खासा स्कोर हो जाता। उस बात को भी छोड़ो, इन पाँच क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन क्या कहते हैं गणित के। अगर ये क्वेश्चन गलत नहीं होते तो मैं एक ही बार में सॉल्व करता, मेरा आंसर आ जाता। एक तो बेलन का क्वेश्चन गलत दे रखा था इन्होंने, बेलन का क्वेश्चन, बेलन में कुछ होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, या टू पाई आर एच होता है, या two pi R R plus H होता है, तीन चीज़ें होती हैं, बात खत्म हो जाती है, ठीक है। लेकिन अब खुद सोचो कि जब तीन क्वेश्चन जब गलत आता है ना तो सही बंदे को बहुत लॉस होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसे पता है कि मैं क्वेश्चन गलत नहीं कर सकता, और गणित का आ गया इसलिए मेरा लॉस और हुआ। अगर गणित का नहीं होता है, जीएस का होता है, हट्टा, मैं सोचता हूँ जीएस का मास्टर थोड़ी, मुझे नहीं पता, लेकिन मैथ्स का था तो मैंने सोचा ये हो सकता है कोई मिस्टेक हो रही हो मुझसे, मैंने कई बार उसको किया तो समय तो बर्बादी हुई नहीं। तो ये चीज़ें होती हैं। अब क्वेश्चन गलत आया था, उन्होंने कुछ नहीं दिया, जो क्वेश्चन आता है ना इस बार कुछ नहीं दिया, काट दिए, बोले पाँच क्वेश्चन गलत थे घटाओ, काश ज़्यादा नंबर थे, पाँच काट दिए कुछ ना बचा, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ा। और मान लो होते 122 तो मर जाते, नहीं मर जाते, चलो, लेकिन आ जाते हैं गलत भैया। फिलहाल वो लोग कहते हैं कि हम क्या करेंगे कि जैसे 160 थे तो 155 क्वेश्चन सही हुए। देखो मेरी बात सुनो, मैं बताऊं इसका नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, समझा रहा हूं। देखो मेरी बात सुनो, 160 क्वेश्चन थे, 100, और एक क्वेश्चन ढाई नंबर का था। एक क्वेश्चन कितने का था? ढाई नंबर का था। तो जो पेपर था वो 400 नंबर का था। तो पता है वो लोग क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि भैया तुम्हारा ढाई नंबर के हिसाब से 400 नंबर था, तो वो कहते हैं देखो तुम्हारा पेपर 400 का ही रहेगा पेपर। अब हमने औरों को दिए थे 160 क्वेश्चन, तो इनका एक क्वेश्चन था ढाई नंबर का, लेकिन तुम्हारा भी पेपर 400 का ही रहेगा, लेकिन तुमको दिए 155 क्वेश्चन। चलो मान ली तुम्हारी बात, ठीक है। तो 155 दिए, तो इसको भाग करोगे तो लगभग 2.6 के समथिंग आ जाएगा, थोड़ा सा बढ़ जाएगा नंबर। तो हर किसी का एक क्वेश्चन था ढाई नंबर का, लेकिन हमारा क्वेश्चन था 2.6 नंबर का। यहाँ पर भी लॉस होता है क्योंकि हमने समय तो खर्च किया इन पांच क्वेश्चन गलत पे। पांच क्वेश्चन जो गलत थे हमने तो अपना समय लगाया, जब हमने समय लगाया तो हमारा तो लॉस हुआ। इन बातों को समझना पड़ता है, सही है। लॉस तो होता नहीं होता है। नेक्स्ट, हाँ वो बेलन का नॉर्मल क्वेश्चन मैंने कहा इसको गलत कहाँ से, समय तो लगाया, कई बार चेक करना पड़ता है, कई बार चेक करना पड़ता है, तीन क्वेश्चन गलत गलत के। मैं उन, मुझे उनका जीएस का कोई रोना धोना नहीं है, आ रहा है नहीं आ रहा बात खत्म हो जाती है ना वहाँ पे। लेकिन मैथ्स को आप सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं, समय खर्च करते हैं, समय जाता है। जीएस में नहीं आ रहा कोई बात नहीं, गलत है गलत है, आगे बढ़ो। तो कहा था कि 2.6 नंबर जोड़ेंगे, लेकिन वो जितना रखा था उतना ही रखा था, बोले पांच क्वेश्चन गलत हो हो जाने तो कोई बात नहीं। चलो, यदि दो संख्याओं का योग का वर्ग, दो संख्याओं के योग का वर्ग उनके गुणनफल का चार गुना हो तो संख्याओं का, देखो दो संख्याओं के योग, दो संख्याओं के योग का वर्ग उनके गुणनफल मतलब ए इंटू बी का चार गुना हो, मतलब फोर ए बी हो, कितना हो, फोर ए बी हो, ऐसा कहा है। तो मरना मत, ऑप्शन से कर लेना, बंदा जिंदगी गुजर जाएगी। चलो चेक करो, अगर दो और एक चेक करते हैं तो दो और एक, अरे इसको दो मानेंगे तो इसको एक मानेंगे, स्क्वायर बराबर चार गुणा दो गुणा एक, इसका हो जाएगा दो और एक तीन का स्क्वायर नौ और चार दूनी आठ के बराबर हैं, तो पहला ऑप्शन होगा नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं, अगर ए की जगह ए रखेंगे और बी की जगह तीन रखेंगे तो एक प्लस तीन का स्क्वायर चार इंटू एक इंटू तीन, ये करेंगे तो तीन और एक चार का स्क्वायर सोलह और चार तीन बारह के बराबर है नहीं है, कोई दिक्कत। अब ए का भी मान एक रखो, बी का भी मान, तो एक प्लस एक का स्क्वायर बराबर चार गुणा एक गुणा एक, एक एक एक, दो का स्क्वायर चार बराबर, गलत होगा। गलत तब होता है जब सॉल्व करते कुछ बनाते, क्वेश्चन कुछ बनाया नहीं, ऑप्शन चेक कर लिया, दस क्वेश्चन हो गए, समझ में आया, कोई आपत्ति है, कोई आपत्ति है, ठीक है। तो इन क्वेश्चन को आप निपटाते रहो। हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करने में व्यस्त रहिए।